नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ और अगर हम बात करें दोस्तों बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में, तो ये एक ऐसा संस्था है जहां से आपको हर दिन कुछ ना कुछ नए अपडेट देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों अगर हम बात कर लें यहाँ पे लगातार 4 अगस्त से, तो लगातार कुछ नई वैकेंसीज के बारे में अपडेट यहाँ से आपको देखने को मिल रहे हैं दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने आपको इन सब के बारे में एक छोटी-छोटी वीडियोस के माध्यम से अपडेट दिए भी थे, तो आज भी कुछ नया अपडेट है। देख सकते हैं 20 अगस्त के डेट में यहाँ पे तीन बड़ी वैकेंसीज के बारे में बात हुई है, जिनमें कि एक वैकेंसी है मैथमेटिक्स के लेक्चरर को लेकर और एसोसिएट professor की, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियर्स हैं छात्र, उनके लिए एक नया एडवर्टाइजमेंट निकाला गया है। एडवर्टाइजमेंट संख्या 23-20 है, इसका 22-20 है। ये सारे नोट करके रखिएगा, क्योंकि देखिए जितनी वैकेंसी निकाली जा रही है उसका अभी आपको ऐसा नहीं कि बस अप्लाई किया और भूल गए। ये इसका एग्जाम कब होगा, इसके बारे में आपका सिलेक्शन प्रोसीजर कब लिया जाएगा, इन सब के बारे में अपडेट आपको मिलेगा आगे जाकर। दोस्तों यहाँ पे 20 अगस्त देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, मैकेनिकल इंजीनियर को लेकर भी अपडेट निकाला गया है। तो अभी कुछ दिन पहले अगर हम बात कर लें यहाँ पे, तो इकोनॉमिक्स को लेकर यहाँ पे लेक्चरर की वैकेंसी निकाली गई, केमिस्ट्री को, फिजिक्स को लेकर और इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी निकाली गई professor की वैकेंसी, कंप्यूटर साइंस के लिए भी निकाली गई थी वैकेंसी, केमिस्ट्री के लिए, उसके अलावा इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के लिए, और जो भी छात्र यहाँ पे पॉलिटेक्निक में यहाँ पे प्रिंसिपल बनने का भी सपना देख रहे थे उनके लिए भी वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो कुछ ऐसे ही वैकेंसीज आज भी अपडेट की गई हैं, उनके बारे में तो जानेंगे पहले बाद में, लेकिन एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है आज के ही डेट में दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं। जी हाँ, ये अपडेट है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए, जिनका कॉम्पिटिटिव एग्जाम जी हाँ 2017 में कराया गया था। एडवर्टाइजमेंट एक्चुअली ये निकाला गया था, उनके रिगार्डिंग ये क्या नोटिफिकेशन है यहाँ पे, सबसे पहले इस नोटिस को हम लोग पढ़ते हैं यहाँ पे और इसके बारे में जानकारी लेते हैं। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों आप लोगों से कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचा सकें। आप हमारा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जितने भी पीडीएफ होते हैं इसके वहां पे आपको शेयर कर दिए जाते हैं वीडियो के लिंक के साथ, तो आप वहां से भी जाके हमें अगर नोटिफिकेशन नहीं जाता है तो हमें फॉलो कर सकते हैं। ये एक अपडेट आई है दोस्तों ECIL की तरफ से नया नौकरी के बारे में बात किया गया है, तो इस वीडियो को देख लीजिएगा। जो छात्र यहाँ पे एलिजिबल हैं, बीई बीटेक कर रखे हैं, वो छात्र कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे इस कंपनी में जॉब कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों हम लेकर आ चुके हैं इसके ऑफिशियल नोटिस पे जो कि जारी किया गया है एडवर्टाइजमेंट संख्या 2017 के बारे में, और ये सहायक अभियंता की वैकेंसी थी जो कि दोस्तों इसकी नियुक्ति हेतु आवे जो आयोग है ये विज्ञापन प्रकाशित किया था, उम्मीदवारों से आवेदन आमंत्रित किया 15 सितंबर 2018 को। इसका प्रारंभिक परीक्षा यानी कि प्रीलिम्स का एग्जाम भी लिया गया। आयोग के द्वारा प्रश्नों का आदर्श जो है उत्तर पुस्तिका जो भी उत्तर प्रकाशित किया गया था उसका अभ्यर्थी आपत्ति आमंत्रण भी किए थे। उसके बाद प्राप्त आपत्तियों के आवेदन पर आयोग के द्वारा एक गठित विशेषज्ञों की समिति बैठी और इसमें अंतिम आदर्श जो उत्तर के आधार पर उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन भी किया गया। 30 जनवरी 2019 को यहाँ पे प्रारंभिक परीक्षा का परीक्षा फल भी घोषित किया गया। और यहाँ पे जो प्रीलिम्स का जो सफल उम्मीदवार थे उनका मुख्य परीक्षा भी होना था, जो कि 27 मार्च 2019 से 31 मार्च 2019 तक संपन्न करा लिया गया। अब यहाँ पे बात होती है दोस्तों कि प्रारंभिक परीक्षा में असफल जितने उम्मीदवार थे उन्होंने हाई कोर्ट का रास्ता देखा कि उनके साथ गलत हुआ है और उन्होंने एक केस दायर किया। यहाँ पे इस केस का नंबर भी आप लोग चेक कर सकते हैं पटना हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके। तो पटना हाई कोर्ट के जो माननीय हैं उन्होंने न्यायाधीश ने चार प्रश्नों के उत्तर को लेकर यहाँ पे जी हाँ एक अलग से विशेषज्ञ की समिति बैठाई और उस पर जांच शुरू कर दी। अब जाके यह जांच शुरू हुई तो यहाँ पे 16 मई 2019 को एक अपील किया गया और जी हाँ जिसका नंबर है यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसमें जो भी प्रश्नगत यहाँ पे चीज़ें हैं और संप्रतियाँ हैं ये माननीय न्यायालय के विचाराधीन है और आयोग जो है इसके स्तर से वाद के जल्द ही यहाँ पे निस्तारण हेतु आवश्यक कार्रवाई की गई है। तो अभी यहाँ पे दोस्तों सुनवाई होनी बाकी है इन सभी प्रश्नों को लेकर जिसके बारे में चर्चा की जा रही है। ये चार ऐसे प्रश्न हैं जिनके चलते इनकी वैकेंसी अभी तक रुकी हुई है। 2017 की वैकेंसी थी, मतलब एडवर्टाइजमेंट संख्या 2017 का था, ये वैकेंसी सारे 18 से लेकर 19 में कराए गए। तो ऐसी स्थिति है, देख सकते हैं बिहार के लोक सेवा आयोग की, जो कि एक छोटा सा एग्ज़ाम भी इन लोगों से कंडक्ट ढंग से नहीं होता है और क्वेश्चन तो गलत करके यहाँ पे सिलेक्शन दूसरों को दे दिया जाता है। तो ये एक छोटा सा अपडेट था जो कि मैंने आपको इस माध्यम से पहुँचाया, लेकिन जो नया अपडेट है उस अपडेट के बारे में चर्चा करेंगे। और मैं आपको यहाँ पे एक जो अपडेट है ये professor का अपडेट है, देख सकते हैं आप लोग, mechanical engineer, associate professor electronics and electronics engineer और मैथमेटिक्स के लिए, ये तीन के लिए यहाँ पे है वैकेंसी। तो एक लेक्चरार का है, एक एसोसिएट का है और एक professor का है। तो हम चलते हैं सबसे पहले लेक्चरर मैथमेटिक्स का देखते हैं यहाँ पे, जिसमें कि यहाँ पे कैंडिडेट वो भी आवेदन कर सकते हैं जिनके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थोड़ी कम भी है। देखिए अगर हम बात करें मैथमेटिक्स की दोस्तों, तो यहाँ पे टोटल सैंतालीस पदों की ये वैकेंसी निकाली गई है लेक्चरर के लिए। ऑनलाइन आप आवेदन कर सकते हैं इसके लिए, जो भी छात्र एलिजिबल हैं। अच्छा, एलिजिबिलिटी क्या है यहाँ पे तो देख लीजिएगा, गणित विषय में आपका डिग्री होना चाहिए स्नातक, यानी कि ग्रेजुएशन कम से कम होना चाहिए। अच्छा, इसी स्तर पर प्रथम श्रेणी अथवा उसके समकक्ष यानी कि फर्स्ट डिवीजन का डिग्री आपका बीएससी मैथ में होना चाहिए, ये यहाँ पे बोल दिया गया है। इसके अलावा और भी आपका डिग्री होना चाहिए, जैसे कि एमएससी होना चाहिए मैथमेटिक्स में आपका, और फर्स्ट क्लास का वो भी डिग्री होना चाहिए, या फिर उसके इक्विवेलेंट मास्टर डिग्री होना चाहिए। यहाँ पे देखिए अभी कुछ दिन पहले पेपर के न्यूज़ के माध्यम से एक अपडेट आया था कि किसी एक प्रिया नाम की जो छात्राएं हैं उन्होंने अपील किया है हाईकोर्ट को इस वैकेंसीज को लेकर, जितनी भी वैकेंसीज प्रोफेसर्स की या लेक्चरार की निकाली जा रही है, कि इसका जो आधार है चयन करने का उसको यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट या फिर एग्ज़ाम बेस्ड बनाया जाए। क्योंकि मेरिट बेस्ड में क्या हो रहा है कि बिहार सरकार के द्वारा जितने भी रिजल्ट दिए गए हैं उसमें एवरेज मार्किंग करके पीएचडी का रिजल्ट उनका बना दिया गया है या फिर उनके मास्टर्स का रिजल्ट बना दिया गया है। तो ऐसे में क्या होगा कि वो जो हैं बाहर के छात्र अप्लाई करने वाले, उनके डिग्रीज, उनके सर्टिफिकेशन पे उनका जो मार्क्स है वो ज़्यादा रहता है और उनका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाता है। और इन कंपैरिजन बिहार के छात्रों का यहाँ पे सिलेक्शन कम हो रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे उनके मार्कशीट में नंबर कम रहते हैं और ये नंबर कम इसलिए हैं क्योंकि एवरेज मार्किंग से बहुत सारे उन्होंने पेपर यहाँ पे उनके हाथ में हैं, मतलब कि उनका जो रिजल्ट आया हुआ है पुराना टेंथ से लेकर अभी तक का, पीएचडी तक का। तो इसलिए ये मांग भी उठी थी कि इन सभी एग्जाम के लिए प्लीज़ एग्ज़ाम बेस्ड लिया जाए। तो आप लोग की क्या राय है कि क्या इसका एग्ज़ाम होना चाहिए या यहाँ पे सीधे मेरिट बेस्ड पे होना चाहिए इन सभी परीक्षाओं का? देखिए वैकेंसी कम है तो एग्ज़ाम लेना बहुत आसान भी हो सकता है इनके लिए। तो मेरे ख्याल से तो यहाँ पे एग्ज़ाम बेस्ड होना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखिए एग्ज़ाम, क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कि शुरुआती दौर में उनका रिजल्ट अच्छा नहीं रहा और अब आगे आके मेहनत किए और उनकी सफलता पाने के आगे ये रोड़ा बन रहा है उनका मार्कशीट। जी हाँ, इसलिए यहाँ पे एग्ज़ाम होना चाहिए। जो काबिल होगा, जो काबिलियत दिखलाएगा वो यहाँ पे सफल होगा। तो ये मानना इनका भी सही है। और इसके लिए देखिए चयन का आधार क्या है, तो मेरिट बेस्ड आपका होगा सब कुछ। मैक्सिमम मार्क्स 10% जोड़ा जा रहा है यहाँ पे एमएससी एमए का जो भी आपका है यहाँ पे मैथमेटिक्स में, और 5% मार्क्स आपका जो भी ग्रेजुएशन का है, है ना, उसका जुटेगा। और 5 नंबर जो है, 5 नंबर फिर ये परसेंटेज में है, ये नंबर में है, ठीक है। पीएचडी का नंबर 5 नंबर जुटेगा अगर आपने पीएचडी कर रखा है तो रिलेवेंट स्कीम में। दोस्तों यहाँ पे आप आवेदन कर सकते हैं जो भी छात्र हैं मैथमेटिक्स से जुड़े हुए उनके लिए। ये लेक्चरार की वैकेंसी निकाली गई है। अब देखिए सेम क्राइटेरिया मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो छात्र आरक्षण के लिए यहाँ पे आवेदन करेंगे, आरक्षण से उनको तो लाभ मिलेगा ही, लेकिन वो बिहार के होने चाहिए। दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ है, जो भी आपका प्रमाण पत्र लगेगा उसके बारे में साक्षात्कार यहाँ पे बताया गया है, साफ साफ यहाँ बताया गया है कि मैट्रिक का प्रमाण पत्र आपको इंटरव्यू के समय लेकर जाना है, स्नातक, स्नातक अंक पत्र, स्नातकोत्तर प्रमाण पत्र, स्नातकोत्तर का अंक पत्र, पीएचडी का प्रमाण पत्र, यूजीसी या एआईसीटी अप्रूवल है आपका डिग्री तो आप कीजिएगा आवेदन। अन्यथा अगर आप डीम्ड या ओपन यूनिवर्सिटी से आते हैं तो आवेदन मत कीजिएगा, यहाँ से आपको निकाल दिया जाएगा, यहाँ पे आवेदन नहीं करने को मौका मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग जो या अत्यंत अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति से हैं उनका भी मार्कशीट लगेगा, जो भी सर्टिफिकेट जाति निवास प्रमाण पत्र होता है, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन फॉर्म भरना बहुत थोड़ा सा कठिन है, वैकेंसी कम है फिर भी साढ़े सात सौ रुपये फीस लिए जा रहे हैं और ये वैकेंसीज अलग अलग निकाल दी जा रही हैं। यहीं पे तो मैं आपको अपनी आवाज़ उठाने की बातें भी कर रहा हूँ।
एक ही तरह का वैकेंसी है, आप एक बार में पूरी वैकेंसी निकाल सकते हैं। लेकिन देखिएगा तो आपको अभी लगातार सात से आठ ऐसी वैकेंसी निकाली गई हैं जिनका साढ़े सात सौ रुपये यहाँ पे फीस चार्ज रखा गया है। खैर कोई बात नहीं, ये तो बिहार सरकार की मानने के ऊपर है और इन सभी वैकेंसीज के लिए आप आवेदन कर सकते हैं दो सौ रुपये चार्ज करके, जो कि अनुसूचित जनजाति एस सी एस टी से छात्र जो आते हैं या महिला वर्ग से हैं उनके लिए है, जो महिला यहाँ पे बिहार से होनी चाहिए, लेकिन ठीक है उन्हीं को दो सौ रुपये लग रहे हैं, लेकिन अन्य के लिए साढ़े सात सौ रुपये फीस यहाँ पे लगेगा। तो ये सारे अपडेट हैं दोस्तों यहाँ पे लेकर इन सभी चीज़ों का। और 25 अगस्त से 11 सितंबर तक इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। 30 सितंबर तक आपको ये सारे डिटेल जो है आयोग तक भेज देना होगा विथ स्पीड पोस्ट, ठीक है। भुगतान कर सकते हैं आप लोग 23 सितंबर तक लास्ट फाइनली, ठीक है। तो आप लोग अगर आवेदन करना है तो जल्द से जल्द आवेदन कीजिएगा। लिंक आपका यहाँ पे एक्टिव है और यहाँ से आप आवेदन भी कर सकते हैं ऑनलाइन। जी हाँ, देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन हेतु यहाँ पे डैशबोर्ड से डाउनलोड करके हार्ड कॉपी आवश्यक सुरक्षित कर लें। यहाँ से जैसे ही इसको निकालिएगा एडवर्टाइजमेंट को तो वहाँ पे आपको फॉर्म दिखेगा। फॉर्म को भरना है, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं, फोटो वगैरह भी डाल देना उस लिफाफे में और उसको स्पीड पोस्ट कर देना है बीपीएससी के ऑफिशियल या एड्रेस पे। दोस्तों महत्वपूर्ण निर्देशों में यहाँ पे सारा डिटेल दिया गया है, क्या-क्या आपको कंडिका में मांगा गया है, जो भी फॉर्म है आपका उसमें आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो ये सारा डिटेल है दोस्तों यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है इन सभी के लिए। सी यहाँ पे सैलरी की बात कर ले तो छप्पन हज़ार एक सौ की सैलरी है कंप्लीट आपकी और फीस है साढ़े सात सौ रुपये। तो फीस तो चलिए मायने नहीं रखता है, लेकिन जो वैकेंसी निकाली गई है इसका आप लोग एग्ज़ाम बेस करके एग्ज़ाम लीजिए, ठीक है। तो ये शायद ज़्यादा बेनिफिट होगा अगर हो सकता है तो, अगर सरकार के पक्ष में ये बातें होती हैं तो, लेकिन छात्र तो यही चाहते हैं। उसी तरह यहाँ पे वैकेंसी इंजीनियरिंग कॉलेजों के लिए निकाली गई है। जो छात्र एसोसिएट professor बनना चाहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, वो छात्र आवेदन कर सकते हैं, लेकिन सेम क्राइटेरिया यहाँ पे पीएचडी वगैरह मांगा गया है और सेम क्राइटेरिया है। तो एक मांग है यहाँ पे कि आप डिग्रीज के आधार पे यहाँ पे सिलेक्शन ना करें, क्योंकि हमारी डिग्री जो है, बिहार की डिग्री जो है, बिहार के छात्रों की डिग्री जो है वो एवरेज मार्किंग करके नंबर कम है, बाहर के छात्र आवेदन करेंगे उनका सिलेक्शन यहाँ पे होना है। उसके बाद यहाँ पे एक अपडेट है कि फ़ीस ज़्यादा ले रहे हैं आप लोग। जी हाँ, फीस के अगर कम हो सकती है तो कीजिए, चलिए कोई दिक्कत नहीं फीस का अगर लेते भी है तो, लेकिन इस एग्ज़ाम वाले पैटर्न पे आप लोग एक बार विचार जरूर करेंगे। तो ये एक छोटा सा अपडेट है दोस्तों, यहाँ पे इन सब के बारे में एक एक करके आप डाउनलोड भी कर लीजिएगा और ये महत्वपूर्ण सूचना साथ में दी गई है, इसको भी आप लोग डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिएगा, जो भी जिस स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं उसके लिए। तो दोस्तों आज के इस अपडेट में मैंने आपको सारा अपडेट दे दिया है और कोई भी डाउट है आपका तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा इतना कि यहाँ से जो छात्रों की मांग उठ रही है वो सरकार के कानों तक जा गूंजे और इसके बारे में ज़रूर विचार किया जाए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।